हेलो बच्चों, मेरा नाम है राजवंत सिंह और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं इस माइंड मैप सीरीज में, जहां पर आज हम लोग करने वाले हैं COMMUNICATION SYSTEMS। ठीक है, ये अपने Physics का लास्ट चैप्टर आ जाता है और इसका JEE MAINS में अच्छा खासा वेटेज भी मैं बोलूंगा। छोटे-छोटे फॉर्मूले हैं जो आपके काम के रहते हैं और कुछ थियोरेटिकल चीजें हैं जो आपके बोर्ड्स में, जो ट्वेल्थ गोइंग स्टूडेंट्स हैं अभी, वो बोर्ड्स के लिए भी आपको मेन पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए। ठीक है, तो चलिए बेटा हम करते हैं इस लेक्चर की शुरुआत। आज हम लोग COMMUNICATION SYSTEMS के बारे में बात करेंगे। एनसीईआरटी में जो भी है ये आपको एनसीईआरटी बेस्ड ही पढ़ना है। एक बार आपको ये माइंड मैप पढ़ने के बाद अगर आपको कहीं पर कंफ्यूजन आए, एनसीईआरटी में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन्ड है, आप उसको एक बार क्विक रीड कर सकते हैं। बेसिक टर्म्स हैं, antenna and need of modulation है, प्रोपगेशन ऑफ ईएम वेव्स है, मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन है। ठीक है, तो चैप्टर की शुरुआत होती है हमारे पास COMMUNICATION SYSTEM से। हम लोगों ने पॉइंट वाइज लिख रखे हैं, जरा ये चीज समझना। सोर्स क्या होता है? सोर्स वो व्यक्ति है या कोई भी एक ऐसा इंसान जो अपनी कोई भी कम्युनिकेशन, हर इंसान को कम्युनिकेट करने के लिए एक माध्यम चाहिए, राइट। जब हम लोग बोलते हैं तो जैसे मान लीजिए कि ये जो हमारे पास स्पेस है, मेरे आसपास का स्पेस है, वो वहीं तक व्यक्ति सुन सकता है जहां तक मेरी साउंड प्रोपगेट कर पाएगी, राइट। लेकिन अगर मान लीजिए कि मेरे को यहां से बैठ के किसी और कंट्री में या किसी और स्टेट में किसी व्यक्ति से बात करनी है तो मुझे एक COMMUNICATION SYSTEM चाहिए। तो इंसानों ने COMMUNICATION SYSTEM को किस तरीके से डेवलप किया है उसका एक झलक आपको यहां पर मिलेगा। तो सोर्स हमारे पास एक ऐसा व्यक्ति है जो एक मैसेज या फिर आप बोले एक मैसेज सिग्नल डेवलप करता है। ये हमारे पास कोई भी इंफॉर्मेशन हो सकती है, जैसे आप normal day to day life में बात करते हैं, that is our message signal. जैसे मैं यहां पर बात करूं तो मैं अभी एक मैसेज आपको दे रहा हूं और वो मैसेज हमारे पास क्या है, COMMUNICATION SYSTEMS का कंटेंट है, राइट। तो ये सबसे पहले हम हमारे पास माइक पर जाता है जिसके अंदर लगा होता है ट्रांसड्यूसर। ट्रांसड्यूसर का काम क्या है कि जब भी मैं बोल रहा हूं तो ये प्रेशर वेव है, ये प्रेशर के वेरिएशन को भापता है और उसके हिसाब से एक इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल बनाता है। ठीक है, तो ये हमारे पास एक सिग्नल बनाता है जो ट्रांसमिट होता है हमारे पास चैनल में। अब ये चैनल आपका गाइडेड भी हो सकता है, अनगाइडेड भी हो सकता है। इसी में जो ट्रांसमिशन होता है इसी में हमें एंटीना की भी जरूरत होती है, एम्पलीफायर्स की भी जरूरत होती है, वो हम लोग टर्म्स में अभी देखेंगे। ठीक है, तो चैनल होता है हमारे पास, चैनल मतलब जिस माध्यम से हमारे पास ये जो मैसेज सिग्नल है ये दूसरे व्यक्ति तक जब पहुंचता है तो जो माध्यम का नाम है वही हमारे पास चैनल है। इसमें गाइडेड मीडियम भी है, अनगाइडेड मीडियम भी है। गाइडेड मीडियम मीन्स आपकी जब वायर्स का आपका यूज हो, जिसमें आपका मैसेज सिग्नल एक पर्टिकुलर रास्ते से गाइड करके पहुंचाया जाए, ऑप्टिकल केबल्स का जो यूज हो, that will be our guided medium. Unguided medium में आपका एग्जांपल है जैसे वाईफाई या एफएम जो है ऐसे आप सुनते हैं, जहां पर हमारे पास कोई वायर्स का यूज नहीं होता है। फिर हमारे पास जो भी मैसेज है वो दूसरे साइड पर पहुंचता है, that is receiver. Receiver क्या करता है, उस मैसेज सिग्नल को जो आपने कोडेड करके भेजा था उसको आ, आ, पाता है। उसके अंदर भी एक ट्रांसड्यूसर लगता है, वो क्या करता है, उस कोडेड मैसेज को दोबारा से आपकी वॉइस में या जो भी आपकी इंफॉर्मेशन उसको नॉर्मल मैसेज में कन्वर्ट करता है और फिर ये मैसेज सिग्नल दे देता है यूजर ऑफ इंफॉर्मेशन को। यहां पर अगर हम लोग बात करें तो एक टर्म आता है नॉइस। नॉइस आपके लिए कोई भी अनवांटेड सिग्नल है।
जैसे मान लीजिए आप फोन पर बात कर रहे हैं, अगर कोई खिरखिराहट हो रही है आवाज में, कहीं कट रहा है, that is also a noise. या फिर मान लीजिए क्रॉस कनेक्शन है कि मान लीजिए आप बात कर रहे हैं किसी व्यक्ति से और दूसरे व्यक्ति का कॉल आपके साथ कनेक्ट हो जाता है, that is also unwanted signal. भले ही वो काम की बात आपसे शेयर कर रहा हो किसी व्यक्ति से और आपको कुछ मसाला मिल जाए लाइफ में, लेकिन फिर भी हम लोग उसको नॉइस ही कहते हैं। तो अगर हम लोग बात करें टाइप ऑफ कम्युनिकेशन, तो दो टाइप ऑफ कम्युनिकेशन होते हैं। One is point to point, जैसे आप कॉल करते हैं तो जैसे आप अपने किसी, उम, महिला मित्र या अपने पुरुष मित्र से कॉल करते हैं रात को, तो that is point to point. आप नहीं चाहते कि वो कोई और इंफॉर्मेशन किसी और के पास डीक्लासीफाई हो जाए, that is called point to point communication. And another one is called broadcast, जो आप व्हाट्सएप पे भी करते हैं, जो आपके पिताजी सुबह सुबह करते हैं, बेसिकली गुड मॉर्निंग के मैसेज या फिर कबूतर को पानी पिलाने वाला, गर्मियां आने वाली हैं <laughs> उसके वाले मैसेजेस, या फिर आप एफएम सुनते हैं, गाने सुनते हैं, that is called broadcast. Means एक हमारे पास सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है और यूजर जो है हमारे पास मल्टीपल है, that is called broadcast. और पॉइंट टू पॉइंट मींस एक सोर्स है, एक यूजर है, that is called point to point communication. अगर मैं इंपॉर्टेंट टर्म्स की बात करूं, एनसीईआरटी में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टर्म है, that is called transducer. Transducer एक हमारे पास ऐसा इलेक्ट्रिकल डिवाइस है जो हमारे पास फिजिकल सिग्नल्स को एक इलेक्ट्रिकल फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता है एंड वाइस वर्सा। जैसे मैं बोल रहा हूं तो मेरा यहां पे प्रेशर वेव, साउंड वेव जो चलती है तो प्रेशर के फॉर्म में चलती है, प्रेशर का मॉड्यूलेशन होते हैं, तो वो प्रेशर के वेरिएशन को एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करे और वापस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को एक प्रेशर सिग्नल में कन्वर्ट कर जाए, that is our transducer. Signal हम लोग बात करें तो जो भी आपका मैसेज है that is our signal. Signal हम लोग जब, जैसे मैंने यहां पर बोला तो that is in the form of sound, right. तो प्रेशर का जो वेरिएशन है, ट्रांसड्यूसर ने क्या करा होगा, एक सिग्नल बनाया होगा, वो सिग्नल आपका होता है दो टाइप का, एक होता है बाइनरी सिग्नल जिसमें 1 0 1 0 1 0 ऐसे चलते हैं, और आज की डेट में हम लोग बाइनरी सिस्टम्स को यूज करते हैं। पहले एनालॉग सिग्नल्स भी यूज होते थे और आज की भी, भी कई जगह पर एनालॉग सिग्नल्स को भी यूज किया जाता है। एनालॉग मींस जहां पर साइनोसाइडल एंड कॉस फंक्शंस हमारे पास रहते हैं, ठीक है। फिर आता है नॉइस। नॉइस एक कोई भी अनवांटेड सिग्नल है जो आपके या तो सिस्टम के अंदर है या फिर सिस्टम से बाहर है, जो आपके मैसेज को करप्ट कर रहा है, that is our noise. Transmitter, transmitter एक ऐसा डिवाइस है जो आपके इंफॉर्मेशन, जैसे आपने मैंने बोला ट्रांसड्यूसर ने उसको कन्वर्ट करा, अब ट्रांसमीटर का काम है कि उस इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करने का। जैसे आपका इसमें एंटीना आ जाता है, message signal to a suitable form of transmission, ठीक है। रिसीवर वही काम है, रिसीवर नाम से पता लग रहा है जो मैसेज सिग्नल है उसको रिसीव करने का, ठीक है। एट्यूनेशन, अब होता क्या है कि जैसे मान लीजिए एक एंटीना ने अपना सिग्नल प्रोपोगेट कराया तो वो सिग्नल दूर तक जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, और एक पर्टिकुलर डिस्टेंस या कुछ दूरी तक चलने के बाद उसकी जो स्ट्रेंथ है वो का, काफी कम हो जाती है कि आप उसको डिटेक्ट ना कर पाए। इट्स लाइक कि जैसे मैं यहां पर बोल रहा हूं तो जो व्यक्ति मेरे सामने या पास में खड़ा होगा वो क्लियरली इंफॉर्मेशन को सुन सकेगा, और जैसे जैसे वो मेरे से दूर चला जाएगा तो उसको आवाज इतनी ज्यादा नहीं सुनाई देगी और वो इंटरप्रेट नहीं कर पाएगा। तो एट्यूनेशन क्या है? The loss of signal strength basically.
एम्पलीफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो एम्पलीफिकेशन हमारे पास क्या है, क्योंकि लॉजिकली क्या है कि जब भी हम लोग कोई भी सिग्नल को प्रोपोगेट कराते हैं, आपको पता है आइडियल सिस्टम्स नहीं है, वहां पर लॉसेस ऑफ एनर्जी हमारे पास जनरली होते ही हैं। तो जैसे हमने कोई सिग्नल भेजा तो उसका सिग्नल स्ट्रेंथ हमारे पास कम हो जाता है, तो हम लोग बीच में क्या करते हैं, एम्पलीफिकेशन करते हैं कि वापस सिग्नल स्ट्रेंथ को और इंक्रीज किया जाए, that is called amplification. Range हमारे पास क्या है, द मैक्सिमम डिस्टेंस। जैसे मान लीजिए कि मैं यहां से बोलना स्टार्ट करूं तो कितनी दूरी तक एक व्यक्ति बिल्कुल क्रिस्प तरीके से मेरे इंफॉर्मेशन को ग्रैब कर लेता है, that is called range. For example मैं यहां से बोलना स्टार्ट करता हूं तो एक मीटर तक एक व्यक्ति को सुनाई दे रहा है और दस मीटर तक के भी व्यक्ति को सुनाई दे रहा है। लेकिन दस मीटर वाला जो व्यक्ति है उसको इंफॉर्मेशन तो मतलब ये पता लग रहा है कि मैं बोल रहा हूं, लेकिन मैं क्या बोल रहा हूं वो क्लियर नहीं आ पा रहा है, कुछ कुछ छूट जा रहा है, कुछ कुछ इंटरप्रेट करने में बहुत फोकस लग रहा है, दैट इज नॉट रेंज. जो एक मीटर वाला व्यक्ति है वो एक मैक्सिमम डिस्टेंस है जहां तक अगर मान लो व्यक्ति को क्लियर सुनाई दे रहा है क्या इंफॉर्मेशन है, that will be our range. Bandwidth है, जैसे हम लोग कभी भी बोलते हैं तो जैसे इंसानों की अगर बात करें तो इंसान बीस हर्ट्ज से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक सुनाई देती है उसको। तो these are the range of frequencies in which we can hear things, right. तो वैसे ही अगर हम लोग किसी भी सिग्नल को प्रोपोगेट करते हैं, जिस प्रकार मैं अभी बोल रहा हूं, तो मैं ट्वेंटी हर्ट्ज और ट्वेंटी किलो हर्ट्ज की रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसीज को यूज कर सकता हूं, लेकिन मैं अभी नहीं कर रहा हूं, राइट। तो मैं एक रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसीज में बोल रहा हूं। उसी प्रकार से जब भी हम लोग किसी मैसेज को जब भेजते हैं तो रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी जिसमें वो मैसेज जा रहा है, that is our bandwidth. Modulation, अब क्या हुआ कि जैसे जैसे हमारा communication system इवॉल्व करा तो हमें ये चीज पता लगी कि अगर हमें दूर के व्यक्ति से या फिर दूर के किसी सिस्टम से कम्युनिकेट करना है तो हमारे जो लो सिग्नल स्ट्रेंथ वाले सिग्नल्स हैं जिनके पास एनर्जी इतनी नहीं है कि मैं यहां से भेजूं तो वो वहां तक पहुंच जाए, तो हम लोगों ने एक तरीका फाइंड किया which is called modulation. Basically क्या है, जैसे आपके पास एक पेपर है, अगर आपको मैं कहूं कि भाई आप एक पेपर को कितना दूर फेंक सकते हैं, तो आपने क्या करा, एक पेपर का प्लेन बनाया फेंका, फिर पेपर का बॉल बनाया फेंका, तो एक पर्टिकुलर रेंज। लेकिन अगर मैं उसी पेपर में एक अंदर बीच में पत्थर रख लूं और फिर पेपर को बांध के रबर बैंड से लगा के फेंकूं तो वो ज्यादा दूर तक जा सकता है, है ना। तो बेसिकली हम लोगों ने उसकी कहीं ना कहीं एनर्जी को ही इंक्रीज कर दिया, क्योंकि मास बढ़ा दिया, जब मैं फेंकूंगा काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी तो वो ज्यादा दूर तक जा पाएगा। यस, तो इसी प्रकार से सिग्नल में भी जो सिग्नल हमारे पास लो स्ट्रेंथ के होते हैं, लो फ्रीक्वेंसी के होते हैं, वो ज्यादा दूर तक नहीं जा पाते। इसके लिए हम लोग उनको एक हाई फ्रीक्वेंसी के सिग्नल के ऊपर बैठा देते हैं और फिर हम लोग भेज देते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपको बोलूं कि दस किलोमीटर आपको दौड़ना है, आप नहीं दौड़ पाएंगे, लेकिन मैं कहूं कि दस किलोमीटर बाइक पे जाना है, आप चले जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपकी एनर्जी उतनी नहीं है कि आप दस किलोमीटर जा पाए। लेकिन अगर मैं आपको बाइक दे दूं जिसके पास पेट, जिसमें पेट्रोल है और उसके पास एनर्जी है, वो आपको ले जा सकते हैं, तो आप उससे आसानी से जा सकते हैं। तो जो आप हो गए वो हो गया मैसेज सिग्नल, जो आपकी बाइक हो गई that is a carrier wave, ठीक है, जो हाई फ्रीक्वेंसी की वेव होती है। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोगों ने यहां पे लिखे हुए हैं।
डीमॉड्यूलेशन। अब बात है कि मैंने एक सिग्नल को, जैसे मान लो आपको मैंने कहा भाई 10 किलोमीटर दूर जाना है, तो आप बाइक पे जाएंगे तो आसानी से पड़ेगा, आप आसानी से चले गए, लेकिन बाइक से उतरोगे भी तो ना 10 किलोमीटर पे ऐसे थोड़ा ना बाइक पे चिपके ही रहोगे, हैं? कहीं पे घर में भी जाना है, सीढ़ी चढ़नी है तो बाइक से ही जा रहे हैं, ऐसा नहीं। आपको सिग्नल को अपने मैस, आ, कैरियर वेव से हटाना पड़ेगा, हाई फ्रीक्वेंसी का जो सिग्नल था उससे सेपरेट आउट करना पड़ेगा, that is called modulation. Demodulation. Modulation में क्या होता है, आप लो फ्रीक्वेंसी को हाई फ्रीक्वेंसी पे रख के भेजते हैं। डीमॉड्यूलेशन में क्या है, जब आपको सिग्नल आ गया तो हाई फ्रीक्वेंसी का सिग्नल मिला, उसमें से एक्सट्रैक्ट करना इज कॉल्ड डीमॉड्यूलेशन। रिपीटर्स, आप अगर कभी भी पहाड़ वहाड़ के रेंज में जाए, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि अगर कोई भी सिग्नल भेजेगा तो वो है तो सिग्नल हमारे पास वेव्स ही ना, तो पहाड़ और ये जो डिफिकल्ट टेरेन्स होते हैं वहां पर हमारे पास कम्युनिकेशन थोड़ा सा दिक्कत वाला होता है, है ना। तो जब आप पहाड़ पे जाते हैं तो आपको सिग्नल्स इतने आसानी से नहीं मिलते हैं, रीजन बीइंग क्योंकि जब भी कोई सिग्नल भेजा जाता है तो वो रिफ्लेक्शन बहुत करता है। तो हमें अगर ज्यादा दूर तक अगर, आ, अपने रेंज को बढ़ाना है, ठीक है, या सिग्नल को पहुंचाना है, तो हम लोग क्या यूज करते हैं, रिपीटर्स। It's like कि मैंने यहां से चिट्ठी भेजी दूसरे बंदे को, दूसरा बंदे ने तीसरे बंदे को, तीसरे ने चौथे बंदे को। It's like कि स्पाइस का एक रेंज है, ठीक है, स्पाइस मतलब मसाले नहीं, स्पाई मींस डिटेक्टिव्स बेसिकली। तो रिपीटर्स का भी काम यही है कि वो जैसे दूर दूर पर आपने एक एंटीना यहां लगा हुआ देखा है, फिर कुछ देर के बाद एंटीना देखा है, तो ये वाला सिग्नल इस एंटीने को देगा, ये वाला अगले वाले को देगा, तो these are called repeaters, ठीक है। अब एंटीना की बात करें तो communication system विदाउट एंटीना हमारे पास आज की डेट में पॉसिबल नहीं है, be it defence, be it हमारे पास सिविल, राइट। सिविल सेक्टर की भी बात करें या फिर आप डिफेंस सेक्टर की भी बात करें, without antenna it's not possible these days. Although हम लोग गाइडेड मीडियम से, ध्यान से सुनना, ऑल्दो हम लोग गाइडेड मीडियम से ही न-, आ, इंटरनेट को यूज कर पाते हैं ऑल ओवर वर्ल्ड। जो इंटरनेट की केबल्स हैं जो ओशियंस में डली हुई हैं, they, those are in form of guided medium, right. But उसके बाद अगर हम लोग कम्युनिकेशन की बात करें तो वो हमारे पास कहीं ना कहीं एंटीना के थ्रू ही होती हैं। पुराने समय पे हमारे पास भी एंटीना होते थे, हम सेट करते थे। अगर आप आज की डेट में डिश टीवी देख रहे हैं तो वहां पर भी आपका, आ, टीवी देखते हैं तो आप अपना डिश एंटीना बेसिकली लगवाते हैं घर पे, है ना। और अगर आप मोबाइल की बात करें तो पुराने मोबाइल में एक छोटा सा एंटीना होता था, वो भी हमारे पास अब साइज में छोटा कर दिया गया है, लेकिन हमारे पास वहां पर भी एंटीना होता था। अगर आप कभी कार चलाएं तो वहां पे पहले एक लंबी सी तार निकाली जाती थी, that was the antenna, जिससे आपको एफएम सुनाई देता था। तो एंटीना आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट है। दो टाइप के हमारे पास एंटीना होते हैं, one is called Hertz antenna and another one is called Marconi, macaroni नहीं, मार्कोनी एंटीना। तो इसमें जो भी आपको सिग्नल भेजना है, अगर मान लो उसका वेवलेंथ लैम्डा है, तो यहां पर size, this is not lambda prime, this is basically the size of antenna, ठीक है। तो जो भी आपको सिग्नल भेजना है, अगर उसका वेवलेंथ लैम्डा है, ठीक है, तो जो साइज ऑफ एंटीना होना चाहिए, साइज, ठीक है, वो होना चाहिए लैम्डा बाई टू, और इसका जो साइज होगा that is lambda by four, where lambda is the wavelength of signal, wavelength of signal, ठीक है।
wavelength of signal. इसके बाद आता है हमारे पास प्रोपोगेशन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। आप सभी लोगों को पता है कि जब भी हम लोग कोई सिग्नल की बात करते हैं तो ये हमारे पास एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, है ना। जो चार्ज हमारे पास एक्सेलरेट होता है तभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बनती हैं। तो एंटीना के अंदर हमारे पास चार्जेस होते हैं जो ऑसिलेट करके एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को बनाते हैं। तो अब जब हम लोग प्रोपोगेशन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बात करते हैं तो सबसे पहले हमें अर्थ के बारे में थोड़ा सा समझना पड़ेगा। नौवीं दसवीं क्लास में ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा कि अर्थ के पास ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मीजोस्फियर, थर्मोस्फियर, ये लेयर्स हैं हमारे पास जो एटमॉस्फेयर की है, राइट। लेकिन जब हम लोग कम्युनिकेशन की बात करते हैं तो इन लेयर्स में हमें देखना होता है आयंस। आयंस क्यों? क्योंकि हमारे पास जो अर्थ के पास बात करें ट्रोपोस्फियर जो अर्थ के सबसे पास है, उसके बाद होती है स्ट्रेटोस, थर्मोस एंड आइनोस। तो इसमें हमारे पास क्या होता है, सूरज की रोशनी पड़ने से हमारे पास जो एटम्स हैं, गैस के एटम्स हैं, वो टूट जाते हैं और आयंस के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। इंसान ने ये चीज पाया कि आयंस की भी जो डेंसिटी है वो वेरिएबल है, ठीक है, और हम लोग टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन करवा के अपने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल को वापस रिफ्लेक्ट करवा सकते हैं अर्थ पर, ठीक है। तो कौन-कौन से हमारे पास लेयर हैं, that is D E F one and F two. F two हमारे सबसे आखिरी वाली लेयर है, डी सबसे नियरेस्ट, नियरेस्ट टू the earth वाली लेयर है, ठीक है। तो हमारे पास डी स्ट्रेटोस्फीयर का पार्ट है, ई स्ट्रेटोस्फीयर का पार्ट है, एफ वन मीजोस्फीयर का पार्ट है, एफ टू थर्मोस्फीयर या आइनोस्फीयर, लास्ट वाले के आप बात करें थर्मोस्फीयर का पार्ट है, ठीक है। जो डी और ई है ये दिन में ही रहती हैं क्योंकि दिन में सूरज की रोशनी रहती है तो आयंस बने रहते हैं, तो ये दिन में ही रहती है। एफ वन अगर आप बात करें तो दिन में भी है और रात में ये इस वाली के साथ मर्ज कर जाती है, ठीक है, क्योंकि वो रिकम्बाइन हमारे पास करते हैं, ठीक है। और एफ टू की अगर हम लोग बात करें जो सबसे आखिरी वाली लेयर है वो हमेशा सूरज के कांटेक्ट में रहती है, मतलब रेडिएशन हमेशा आ रही होती है, तो वो दिन में भी पर्याप्त रूप में प्रेजेंट रहती है और रात में भी रहती है। ये इनकी चार्ज डेंसिटी या आयन डेंसिटी है जो आपको याद रखनी है, ठीक है। अब होता क्या है जरा यहां पर समझना कि जब हम लोग प्रोपगेशन की बात करते हैं तो तीन टाइप के प्रोपगेशंस इंसानों, इंसानों द्वारा बनाए गए हैं। One is called ground wave, another one is called sky wave and last one is called space wave. ध्यान से सुनना, जो ग्राउंड वेव है, जैसे हमारे पास लो फ्रीक्वेंसीज हैं जिनके उनका मतलब हमें ज्यादा दूर भेजना भी नहीं है, ठीक है। मान लो कि अब मेरे पास एक पेपर है और मेरे को ज्यादा पेपर को ज्यादा दूर फेंकना भी नहीं है भाई, ठीक है, मेरे को अपने पड़ोस वाले बंदे को मारना है, ठीक है, तो जरूरी थोड़ा ना पत्थर मार, पत्थर बांध के ही मारूंगा क्योंकि जाएगा नहीं, अरे चला जाएगा। तो जो हमारे पास लो फ्रीक्वेंसीज की रेंज है उसमें कोई मॉड्यूलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ती। हम लोग वहां पर क्या करते हैं कि लो फ्रीक्वेंसीज की रेंज को हम लोग ग्राउंड जो जमीन है, जैसे मान लो आपके पास एक बॉल है, आपने बॉल को जमीन के थ्रू फेंक दिया, ठीक है, या फिर आप क्या करते हैं हवा में फेंक सकते हैं। तो जब हम लोग वेव को जमीन के थ्रू फेंकते हैं, आराम से धीरे से भेजते हैं, that is called ground wave propagation. ये हमारे पास फ्यू हर्ट्ज से लेके फ्यू मेगा हर्ट्ज तक, वन और टू मेगा हर्ट्ज तक अगर हम लोग देखें तो हम लोग ग्राउंड वेव प्रोपगेशन, डिस्टेंस अगर ज्यादा दूर नहीं है तो ग्राउंड वेव प्रोपगेशन ही हम लोग यूज करते हैं। सपोर्ट ऑफ द ग्राउंड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब इसमें जैसे जैसे आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाते हो तो वेव फ्रंट आपको पता ही है, अगर मान लो कि आपका यहाँ पर सिग्नल वो एंटीना है, अगर हाई फ्रीक्वेंसी है तो ये वेव फ्रंट अर्थ के साथ टकरा के हमारे पास डिसअपियर कर जाता है। और यहाँ पर हमारे पास जैसे जैसे वेव चलती है तो यो यहाँ पर मिट्टी के पार्टिकल्स हैं, इसमें लोहा है, मैग्नीशियम है, सारे मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं। इनके इलेक्ट्रॉन्स एसएचएम करना स्टार्ट करते हैं और इस एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो बेसिकली ग्राउंड वेव से आपको क्या समझना है, ग्राउंड वेव लो फ्रीक्वेंसीज के लिए होता है, फ्यू मेगाहर्ट्ज के लिए होता है। ग्राउंड के ऊपर हम लोग वेव भेजते हैं तो ग्राउंड के ऊपर वो ग्लाइड करती है, तैरते हुए चली जाती है, ठीक है। ज्यादा रेंज हमारे पास नहीं होना चाहिए ग्राउंड वेव का, ज्यादा दूर तक नहीं जा पाती है। अगर आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तो इसमें लॉसेस बढ़ जाते हैं और हम ज्यादा दूर तक नहीं भेज सकते। अब बात आती है कि अगर हमारे पास सिग्नल क्यू कुछ फ्यू मेगाहर्ट्ज से लेके हमारे पास 30 या 40 मेगाहर्ट्ज तक, एनसीईआरटी में 30 टू 40 है, मैंने मैक्सिमम लिया है 40 मेगाहर्ट्ज तक, अगर आपका कोई सिग्नल है तो आप उसको क्या यूज करते हैं, वो आइनोस्फीयर का कंसेप्ट यूज करा जाता है, जहां पे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। वहां पर भी क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी की बात होती है, ठीक है, स्किप डिस्टेंस, बहुत सारी चीजें होती है, बट आपको बेसिक जो एनसीईआरटी में गिवन है उसके हिसाब से हम लोग बात करें तो स्काई वेव में हमारे पास फ्यू मेगाहर्ट्ज से लेके 40 मेगाहर्ट्ज तक की अगर आपका कोई सिग्नल है तो हम लोग क्या करते हैं, उसको हवा में भेजते हैं, वो आइनोस्फीयर के अंदर टीआईआर करके वापस आ जाता है। जैसे मान लो मेरे पास एक बॉल है, मैंने ऊपर फेंका, वो छत से टकरा करके दूसरे से आ गई, तो जो वहां पे रिफ्लेक्शन हुआ that is by the ionosphere. वो कौन सी फ्रीक्वेंसीज को रिफ्लेक्ट करा सकता है, उसका फॉर्मूला होता है नाइन रूट डी, ठीक है। देखो भाई हमारे पास हर, मैंने क्यों बोला कि ये आपको आ, जो आयन डेंसिटी है, आयन डेंसिटी आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि हर आयन डेंसिटी, जैसी आप ये आयन डेंसिटी डी की वैल्यू आप उठा करके हर लेयर की जब आप नाइन रूट डी की कैलकुलेशन करेंगे तो आपको वो फ्रीक्वेंसी मिल जाएगी जहां तक वो टीआईआर करा सकता है, ठीक है। तो यहां पर टीआईआर फ्रॉम, ये किस पे काम करते हैं, टीआईआर फ्रॉम आइनोस्फीयर, आइनोस्फीयर के कंसेप्ट से ये काम करते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि हमारे पास बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंसी है, 40 मेगाहर्ट्ज से भी ज्यादा है, तो वो आइनोस्फीयर को पेनिट्रेट कर जाती है, ऊपर होती है हमारे पास सैटेलाइट, तो हम लोग सैटेलाइट कम्युनिकेशंस की बात करते हैं। ये बहुत हाईली एनर्जेटिक हमारे पास जो होती हैं सिग्नल्स होते हैं, तो उनको आइनोस्फीयर टकरा के रिफ्लेक्ट नहीं करवा पाता, तो वो सैटेलाइट पर चली जाती है और सैटेलाइट डायरेक्टली दूसरे पार्ट पर भेज सकता है, ठीक है। अब होता है एक line of sight communication, LOS भी बोला जाता है, क्योंकि इट्स लाइक अ लेजर, क्योंकि इतनी एनर्जेटिक है, इट्स लाइक अ लेजर। तो जैसे समझना कि अगर मान लो कि अर्थ है वो कर्व है, है ना, फ्लैट तो है नहीं, मानते हो क्या? ठीक है तो मानते रहो <laughs> ठीक है, अर्थ हमारे पास कर्व है, यहां से अगर कोई एक एंटीना से सिग्नल भेजेगा तो कर्वेचर ऑफ द अर्थ वो इधर नहीं भेज पाएगा, क्यों? क्योंकि वो बिल्कुल सीधे जा सकती है, हाई एनर्जी, एनर्जी की वेव है, ठीक है। तो एक मैक्सिमम डिस्टेंस, बिकॉज जिसके बियॉन्ड, जैसे मान लो कि ये हमारे पास है एक मैक्सिमम डिस्टेंस जिसके बाद यहां से गई और ये टकरा गई, इधर नहीं पहुंच पाए, तो कर्वेचर ऑफ द अर्थ की वजह से मैक्सिमम डिस्टेंस कितना दूर तक जा सकता है, दैट इज अंडर रूट में टू आर एच। हमारे पास यहां पर अगर आप बात करें तो आर इज, मैं यहां लिख देता हूं, R is radius of earth, इसके ऊपर कई बार क्वेश्चन आए हैं, radius of earth, and H is height of antenna, height of antenna, ठीक है। अगर हमारे पास दो एंटीना है, जैसे मान लीजिए एक ये है एक ये है, अर्थ का कर्वेचर की वजह से इन दोनों के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस कितना हो सकता है कि ये लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन कर पाए। तो जैसे समझना, इसका जो ये वाला खुद का रेंज होगा, ठीक है, इसका जो ये खुद का रेंज होगा that will be under root में टू आर एच वन, और इसका जो रेंज होगा that will be under root में टू आर एच टू। तो दो, ये वाला क्वेश्चन भी आया हुआ है कि हमारे पास बेसिकली अगर दो एंटीनाज हैं तो दो एंटीनाज के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए, वो ये होना चाहिए, ठीक है। अब <coughs> बात आती है लास्ट पार्ट की, विच इज मॉड्यूलेशन। मॉड्यूलेशन की हमें जरूरत क्यों पड़ी? क्यों सर हमें पत्थर, जो आप बात कर रहे थे पेपर में पत्थर बांध के फेंकना पड़ेगा, क्यों फेंकना पड़ेगा? मैंने कहा अगर आप बेसिक समझें तो ये वैसा इतना सिंपल भी नहीं है। पहली बात जरा ये चीज समझना कि हमें कम्युनिकेशन के फॉर्म में क्या-क्या प्रॉब्लम आ रही थी। पहली was the size of the antenna. अब जरा देखो कि हमारे पास जो एंटीना का साइज था वो या तो लैम्डा बाई टू या लैम्डा बाई फोर था। जो सिग्नल, ध्यान से सुनना, जो सिग्नल की फ्रीक्वेंसी कम थी, ठीक है, जैसे मैं विस्पर कर रहा हूं, ठीक है, बहुत धीरे धीरे बोल रहा हूं, अगर मेरे को कोई विस्परिंग को दूर तक पहुंचाना है, आप फोन पर विस्पर रात को करते हैं ना एक दूसरे के साथ, ठीक है, अब वो कितनी दूर पहुंच जाता है, वैसे नॉर्मल बोल के देखिए क्या जाएगा, नहीं बेटा, पापा पकड़ लेंगे तुम्हें। तो जो आपका विस्परिंग है, जो लो फ्रीक्वेंसी है, उनका वेवलेंथ ज्यादा है। अगर वेवलेंथ ज्यादा है तो साइज ऑफ द एंटीना भी ज्यादा होगा। आपके मोबाइल में तो छोटा सा एंटीना लगा हुआ है, ऐसे थोड़ा ना पहले वाले मोबाइल क्या होते थे, फोन इतना बड़ा है, एंटीना इतना बड़ा है, ठीक है। क्योंकि जो हम लोग बोल रहे होते, ये तो एडवांसमेंट है, जब हम लोग बोल रहे होते थे तो हम लोगों का जो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन था वो इतना अच्छा नहीं था, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि जो लो फ्रीक्वेंसी के सिग्नल्स हैं उनका वेवलेंथ ज्यादा है, वेवलेंथ ज्यादा है तो एंटीना बड़ा है। अब फुसफुसाने के लिए इतना बड़ा एंटीना बनाना पड़ेगा क्या? हाँ, ऐसा दिन आ गया? नहीं। तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था कि हमें कहीं ना कहीं हाई फ्रीक्वेंसी में जाना ही चाहिए, क्योंकि अगर मैं हाई फ्रीक्वेंसी की बात करूंगा तो वेवलेंथ कम हो जाएगा, वेवलेंथ कम हुआ तो छोटे-छोटे एंटीना से काम चल सकता है। फिर इसीलिए हम लोग हाई फ्रीक्वेंसी के ऊपर अपने मैसेज सिग्नल को बैठाते हैं। पावर ऑफ द एंटीना, अब मान लीजिए कि जो पावर ऑफ एंटीना होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ का स्क्वायर होता है। मींस जब मैं फुसफुसा रहा हूं, ठीक है, धीरे धीरे बोल रहा हूं, तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी कम है, वेवलेंथ ज्यादा।
वेवलेंथ ज्यादा तो एक तो एंटीना बड़ा बनाओ, और दूसरी बात अगर एंटीना बड़ा बना रहे हो तो उसमें से पावर डिसिपेशन जो वो एनर्जी को ट्रांसमिट करेगा वो कम आएगा। तो फायदा क्या हुआ, फुसफुसाना तो आगे बढ़ ही नहीं पा रहा है। आप फुसफुसा रहे हैं, एक तो बड़ा एंटीना बनाए और बड़ा एंटीना में से सिग्नल ही नहीं निकल रहा है, तो ये एक और दिक्कत वाली बात हुई, ठीक है। मिक्सिंग ऑफ द सिग्नल, अगर मान लो कि जब आप एग्जाम देने जाते हो, ठीक है, अगर क्लास में से टीचर दो सेकंड के बाहर निकलता है तो सारे लोग एक अचानक से भनभनाने की आवाज आती है, लेकिन आपको उस भनभनाने के आवाज से आपको किसी का जवाब नहीं पता चलता, बस इतना पता लग रहा होता है कि यस कोई ना कोई, सब लोग बात कर रहे हैं, कोई ना कोई नहीं, सब लोग बात कर रहे हैं, ये होता है, है ना। तो बेसिकली क्या है कि अगर हमारे पास लो फ्रीक्वेंसीज हैं, ठीक है, अगर हमारे पास लो फ्रीक्वेंसीज हैं तो उनके मिक्सिंग होने की भी बात बहुत ज्यादा हो जाती है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, कुछ सिग्नल को हाई, अब हमारे पास range of frequency, high frequency में कहीं पर भी ले जा सकता हूं, बहुत हाई भी कर सकता हूं, बहुत कम भी कर सकता हूं, है ना। तो लो फ्रीक्वेंसीज का पंगा एक ये दोनों तो था ही, और तीसरा पंगा ये था मिक्सिंग ऑफ द सिग्नल्स। अगर हर कोई फुसफुसाएगा तो भाई साहब सबका फुसफुसाहट मिल जाएगा, और फुसफुसाहट मिलने के बाद आपको सिग्नल तो नहीं, कीचड़ या आप बोले अपना क्या कहते हैं दलिया टाइप का कुछ मिलेगा, मिक्सचर, है ना। तो इसीलिए हम लोगों को हर एक जो सिग्नल है उसको एक हायर अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज हम लोग उसको देना चाहते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि मॉड्यूलेशन कितने प्रकार की होती है। एक एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन है जो हमारे सिलेबस में, फ्रीक्वेंसी एंड फेज मॉड्यूलेशन, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन पहले होता था, अगर आप पुराने एफएम या पुराने अगर आप कार्स में देखें तो आप एफएम जब लगाते तो साथ में एक एएम का भी ऑप्शन होता है, और कई बार एक आध सिग्नल आपको एएम के भी मिल जाते हैं, है ना। वहां पर भी कुछ, आ, ज्ञान की बातें चल रही होती हैं। तो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन आज की डेट में तो आउटडेटेड है as our education system, but the problem is कि हमें इनिशियल फेज से ही समझना पड़ेगा कि किस प्रकार से मॉड्यूलेशन को सीखा गया। एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन नाम से पता लग रहा है कि एम्पलीट्यूड को आप यूज कर रहे हैं मॉड्यूलेशन के लिए, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए आपका ये मैसेज सिग्नल है, एमटी मींस मैसेज सिग्नल, जिसका एम्पलीट्यूड वन और माइनस वन के बीच में है, और आप देख सकते हैं वेवलेंथ ज्यादा है तो फ्रीक्वेंसी हमारे पास कम है। फिर दूसरा है आपका कैरियर सिग्नल। कैरियर सिग्नल अगर आप देखें वेवलेंथ कम है तो हाई फ्रीक्वेंसी का है। तो हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों का एम्पलीट्यूड वन और वन है, आप अलग-अलग भी लेना चाहे ले सकते हैं। हम लोग इसके मैसेज सिग्नल को उठा करके इसके ऊपर हम लोग, ठीक है, मैसेज सिग्नल को उठा करके इसके ऊपर सुपर इंपोज करा देते हैं, तो हमारे पास एक ये बनता है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड सिग्नल, ठीक है। तो जो हमारे पास जहां पर मैक्सिमम पहुंचता है तो A one plus A two दोनों का एम्पलीट्यूड जुड़ जाएगा तो मैक्सिमम टू होगा और मिनिमम आपका माइनस टू। ये मतलब मैक्सिमम एम्पलीट्यूड टू और माइनस टू हो जाएंगे, minimum amplitude A one minus A two आपका बेसिकली हो जाएगा। तो आप क्या करते हैं एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में, आप एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में एक लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को उठा के हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल के एम्पलीट्यूड पर चिपका देते हैं, ये करते हैं, ठीक है। तो जरा ये देखना, मान लीजिए आपका कैरियर सिग्नल है AC sine omega C T और मैसेज सिग्नल है AM sine omega M T. इस सिग्नल को उठा के इसके एम्पलीट्यूड में आप रख देते हैं और एसी जैसी कॉमन लेते हैं, तो ये एक फैक्टर मिलता है which is called modulation index.
जितना म्यू की वैल्यू आपकी कम होएगी वन से उतना ही बेटर है, ठीक है। तो आपको म्यू की वैल्यू कम रखनी चाहिए। मींस जो कैरियर वेव का सिग्नल है वो हमारे पास ज़्यादा होना चाहिए और मैसेज सिग्नल का जो एम्पलीट्यूड है वो आपका कम होना चाहिए, ठीक है। इसको सॉल्व करने के बाद हमारे पास तीन फ्रीक्वेंसीज आती हैं, एक ओमेगा सी होती है, ठीक है, एक ओमेगा सी कैरियर फ्रीक्वेंसी, ये omega C plus omega M higher frequency, omega C minus omega M, ठीक है। इसके ऊपर क्वेश्चन आए हुए हैं, मॉड्यूलेशन इंडेक्स के ऊपर भी आया हुआ है, ठीक है। आपको वेव दे देंगे तो ए एम बाई ए सी आपको निकालना है और जिसका ए एम बाई ए सी सबसे कम होगा वो बेटर मॉड्यूलेशन आपका हुआ, क्योंकि डिस्टॉर्शन उसमें कम होता है। जो रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसीज है, अगर आप देखें तो जो भी आप सिग्नल भेज रहे हैं एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन का, उसमें भी एक रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसीज होती है, that is twice of omega M, this is your bandwidth. इसको भी जेईई ने कई बार पूछा है। अब बात आती है कि सर हम लोग ये मॉड्यूलेशन करते कैसे हैं। मॉड्यूलेशन करने का आपको ब्लॉक डायग्राम एनसीईआरटी ने दे रखा है, उसको मैं बता रहा हूं। आपका एक मैसेज सिग्नल है और एक आपका कैरियर सिग्नल है। सर ये इसके अंदर एम्पलीट्यूड में गया कैसे? ये एक सिंबल, सिंबल कहते हैं ना, एक सिंबलाइज्म है कि आपको बताया जा रहा है कि एट दी एंड क्या हुआ। करने का तरीका कहीं ना कहीं ऐसा आता है और इसकी डिटेल में आप इलेक्ट्रॉनिक्स या COMMUNICATION SYSTEMS करके एक सब्जेक्ट आता है बीटेक में, मोस्ट प्रोबेबली थर्ड ईयर में आ ही जाता है सबका, इलेक्ट्रॉनिक्स हो या आपके Physics में भी communication system होता है, कई सब्जेक्ट्स में रहता है, तो आपको वहां पर बताया जाएगा ये कैसे है। लेकिन ब्लॉक डायग्राम जो एनसीईआरटी का है वो आपको रीड करके जरूर जाना है। तो आपका जो मैसेज सिग्नल है और ये जो कैरियर सिग्नल है, सबसे पहले हम लोग एडर में डालते हैं। आप जो लोग कंप्यूटर साइंस के हैं, आप लोगों ने कोड लिखा होगा और कोड आपने लिखा होगा sum of two integers and all, इस टाइप के आपने कोड्स लिखे होंगे सी प्लस प्लस में या जावा में या फोर्ट्रन, जो भी आपकी लैंग्वेजेस हैं। तो हम लोग इसको कहते हैं एडर। एडर क्या करता है, इन दोनों सिग्नल्स को जोड़ देता है, ठीक है। और फिर हम लोग डालते हैं square law device. Square law device क्या करता है, जो भी आपका ये एक्स आया, ठीक है, जो भी आपका यहां पर एक्स सिग्नल आया, ये क्या करेगा, ए इंटू ए तो एम्पलीट्यूड वहां रहता है, तो B into X plus C into X का स्क्वायर। बी और सी आपके कांस्टेंट होते हैं। जैसे मैंने फिर से कोड लिखा कि जो भी पहले इन दोनों को जोड़ूंगा, ऐसा एक कोड लिखा तो दोनों सिग्नल जुड़ गए। फिर उसके बाद स्क्वायर लॉ डिवाइस में डाला, जो बी और सी मैं कांस्टेंट डिसाइड करता हूं, तो बी इंटू एक्स जो भी फंक्शन था, सी इंटू एक्स स्क्वायर ये आता है। फिर एक होता है band pass filter. Band pass filter क्या करता है, इन फ्रीक्वेंसीज को ही अलाउ करता है, ठीक है। It's like छन्नी, जब आप आ, आटे को छानते हैं तो आपकी टेंडेंसी क्या होती है कि आटा निकल जाए, कंकड़ अलग हो जाए। वैसी ही फ्रीक्वेंसीज के लिए होता है फिल्टर्स, ठीक है। जब आप हाई उस पर जाएंगे तो आपको पता लगेगा कि हमारे पास फिल्टरिंग भी होती है बेसिकली, ठीक है। तो हमारे पास omega C plus omega M pass होता है, ओमेगा सी पास होता है, omega C minus omega M pass होता है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं अपना एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड वेव, वो कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देती है, ठीक है। फिर जब हमें भेजना होता है तो एक बार उसको एम्पलीफाई कर देते हैं, सिग्नल स्ट्रेंथ बढ़ा देते हैं और एंटीना से भेज देते हैं। तो ये था आपका मॉड्यूलेशन का पार्ट। डीमॉड्यूलेशन के पार्ट में हमारे पास एंटीना से पहले रिसीव किया जाता है, क्योंकि सिग्नल स्ट्रेंथ कम हो जाता है तो उसकी प्रोसेसिंग से पहले हम लोग एम्पलीफिकेशन एक बार करते हैं।
IF stage क्या करता है, क्योंकि अब बहुत हाई फ्रीक्वेंसी का सिग्नल था, सिग्नल था तो उसको पहले लो फ्रीक्वेंसी पर लाया जाता है। फिर डिटेक्टर क्या करता है, इसी में होते हैं आपके रेक्टिफायर्स। एनसीईआरटी खोल के देखना, सेकंड लास्ट पेज पे आपको मिल जाएगा रेक्टिफायर्स। वहां पर आपके सिग्नल को रेक्टिफाई किया जाता है, जैसे half wave and full wave rectification है, तो रेक्टिफायर होते हैं। रेक्टिफायर के बाद आपके पास जैसी सिग्नल आता है, इस प्रोसेसेस में भी आपकी एनर्जी लॉस होती है, तो फिर से एक एम्पलीफिकेशन करते हैं, थोड़ा सिग्नल स्ट्रेंथ बढ़ाते हैं और देन आपका जो मैसेज सिग्नल था वो रिट्रीव कर लिया जाता है। तो ये था आपका पूरा का पूरा communication system. ये शॉर्ट नोट्स आपको अवेलेबल हो जाएंगे और मैं आप सभी लोगों से मोस्ट प्रोबेबली ये लास्ट है Physics का, राइट। तो बहुत ही जल्द हमारा मुलाकात कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म में जरूर होगा। Till then tata bye bye, take care, पढ़ते रहिए, मचाते रहिए।